Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं पार्ट वाइज वीडियो बना रहा हूं। यदि आपने नहीं देखे हमारे पहले के पार्ट तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के Maths गणित पार्ट के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आपको पार्ट वाइज सारे वीडियो मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, एक सिपाही एक चोर से एक सौ चौदह मीटर पीछे है। सिपाही एक मिनट में इक्कीस मीटर तथा चोर पंद्रह मीटर दौड़ता है, कितने समय में सिपाही चोर को पकड़ लेगा? देखिए सिपाही कितने मीटर दौड़ रहा है, इक्कीस, चोर दौड़ा पंद्रह। सिपाही की स्पीड ज़्यादा है तो सिपाही एक समय पर जाकर चोर को पकड़ लेगा क्योंकि चोर की स्पीड कम है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा तो ऐसी ट्रिक बता रहा हूं, आपको पेन और पेपर चलाने की भी जरूरत नहीं है, आप माइंड में ही सॉल्व कर देंगे। देखिए कैसे, कितना दे रखा है यहाँ पर, एक सौ चौदह दे रखा है, एक सौ चौदह लिख लीजिए। क्लियर है दोस्तों, लिख लिया। आपको क्या करना है, जो सिपाही की चाल है और जो आपकी चोर की चाल है दोनों का कर दीजिए अंतर। ठीक है, तो सिपाही की चाल में से चोर की चाल को घटा देंगे। ठीक है, सिपाही की चाल है इक्कीस की, सिपाही की चाल है दोस्तों आपकी इक्कीस की, चोर की है पंद्रह की। सिपाही की ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है, इक्कीस में से पंद्रह घटा दो, सिपाही की छः ज़्यादा है। इसी छः से क्या करेंगे आप, डिवाइड कर देंगे। ठीक है दोस्तों, कर दीजिए, इसे कटा लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा छः एकम छः, पाँच बचेगा, चौवन हो जाएगा, छः ने चौवन, मतलब उन्नीस मिनट में क्या हो जाएगा, सिपाही चोर को पकड़ लेगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। विदाउट पेन पेपर के कर सकते हैं। कितने का अंतर है, एक सौ चौदह मीटर पीछे है सिपाही, एक सौ चौदह लिख लिया। अब सिपाही की चाल में से चोर की चाल को घटा दीजिए, जो बचेगा उसी से डिवाइड कर दो, बस आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको बहुत पसंद आया होगा और ये ट्रिक भी आपको बहुत पसंद आई होगी। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको कहीं भी पूछा जाएगा या कहीं भी पूछा जाएगा तो आप उसे सॉल्व कर देंगे विदाउट पेन पेपर के। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक सौ इकहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी पैंतालीस किलोमीटर पर आवर की चाल से चलते हुए दो सौ उनतीस मीटर लंबे एक पुल को कितने समय में पार कर लेगी? देखिए आंसर किसमें पूछा गया, सेकंड में पूछा गया। ठीक है दोस्तों, तो देखिए कैसे सॉल्व करना है आपको। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, कितने समय में पार कर लेगी, समय पूछा गया है। समय पूछा गया तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे चाल होता है। क्लियर है दोस्तों। अब देखिए आपको दूरी कितनी है, दूरी दे रखी है आपको एक सौ इकहत्तर की और दो सौ उनतीस मीटर की। क्या करेंगे, दोनों को प्लस कर लीजिए, एक सौ इकहत्तर प्लस दो सौ उनतीस को प्लस कर लेंगे। डिवाइड आपको कितने से करना है, चाल से। चाल आपकी कितनी है, पैंतालीस किलोमीटर की। अब देखिए दूरी आपकी मीटर में है, चाल किलोमीटर में है, तो आप क्या करेंगे, किलोमीटर को मीटर बना लीजिए क्योंकि आंसर सेकंड में पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, तो किलोमीटर को क्या करेंगे, मीटर बना लेंगे, तो मीटर बना लीजिए दोस्तों। देखिए पैंतालीस किलोमीटर है। अब देखिए किलोमीटर बड़ी यूनिट है, मीटर छोटी यूनिट है, तो बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आएंगे तो छोटी संख्या ऊपर आएगी, बड़ी संख्या नीचे आएगी। क्लियर है? बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आते हैं तो छोटी संख्या ऊपर आती है। क्लियर है दोस्तों? अब इसे कटा लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए नौ दूनी अठारह कट जाएगा, नौ पच्चीस पैंतालीस कट जाएगा, पाँच से पाँच का मल्टीप्लाई पच्चीस हो जाएगा और बट्टे में क्या आ जाएगा दो। तो चाल कितनी है आपकी? पच्चीस बट्टे दो, यही तो चाल निकल के आई है आपकी। अब मैं आपको बता दूं जो नीचे की संख्या होती है तीसरे नंबर की, वो कहाँ पहुंच जाती है दोस्तों? ऊपर पहुंच जाती है कि नहीं पहुंच जाती मल्टीप्लाई में? तो एक सौ इकहत्तर दो सौ उनतीस कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा दोस्तों आपका चार सौ। मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा? नीचे की संख्या ऊपर पहुंच जाएगी तो दो हो जाएगा और डिवाइड में कितना बचेगा आपके पास? ये पच्चीस बचेगा। यहाँ तक बात क्लियर है दोस्तों? किसी को कोई डाउट हो तो बता दीजिएगा। ठीक है, अब इसे कटा लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए इसे कटा लीजिए, पच्चीस से कितनी बारी कट जाएगा? पच्चीस से कट जाएगा सोलह बारी। सोलह का कर दो, दो से मल्टीप्लाई सोलह दूनी कितना हो जाएगा? बत्तीस हो जाएगा। तो कितना समय लगेगा? बत्तीस सेकंड का समय लगेगा। क्लियर है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। समय आपसे पूछा गया था, समय बराबर होता है दूरी बट्टे चाल। दूरी आपकी कितनी है? दोनों को प्लस कर लिया, चार सौ की दूरी हो गई। चाल कितनी है? पच्चीस बट्टे दो की चाल है, तो पच्चीस बट्टे दो लिखेंगे तो नीचे की संख्या कहाँ चली जाएगी? ऊपर चली जाएगी मल्टीप्लाई में, तो ऊपर चली गई दो, नीचे कितना आ गया पच्चीस, पच्चीस से चार सौ काटा सोलह बारी, सोलह दूनी बत्तीस सेकेंड। उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में भी कोई भी डाउट नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह लड़के पाँच दिनों में नौ सौ रुपये कमाते हैं तो बीस लड़के सात दिनों में कितने रुपए कमाएंगे? ठीक है दोस्तों, देखिए ऐसे क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुका हूं और फिर से समझा देता हूं कैसे करना है। ठीक है दोस्तों, कितने लड़के हैं? पंद्रह लड़के हैं। कितने दिनों में? पाँच दिनों में। कितने रुपए कमाते हैं? रुपए से क्या कर देना आपको, डिवाइड कर देना है। यदि क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता पंद्रह लड़के पाँच दिनों में पचास कुर्सी बनाते हैं, तो जो कुर्सी आता है ना पचास, वो भी आप बटे में लेते। यदि रुपए दिए जाएंगे तो रुपए में बटे में लेने हैं। यदि काम दिया जाएगा पचास कुर्सी का या पचास मेज का, वो भी आपको बटे में लेना है। ठीक है दोस्तों, बराबर। यहाँ पर कितना दे रखा, बीस लड़के दे रखे हैं। ठीक है, बीस लड़के कितने दिन में कर रहे हैं? सात दिनों में कर रहे हैं। कितने दिन में कर रहे हैं दोस्तों? सात दिनों में कर रहे हैं। सात दिनों में कितने रुपए कमाएंगे नहीं पता है, तो रुपए क्या करना आपको फाइंड करना है। क्लियर दोस्तों? अब इसे कटा लीजिए, बस आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, पंद्रह से कटेगा, पंद्रह छिक्के नब्बे और एक ही जीरो साठ हो जाएगा। पाँच से साठ कट जाएगा बारह बारी। ठीक है दोस्तों, अब क्या हो जाएगा, इनका क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो रुपए का इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर क्या आ जाएगा आपका, रुपए आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, रुपए आ जाएगा। अब बराबर क्या आ जाएगा इधर बीस, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा बीस इंटू सात इंटू बारह, यही तो आ जाएगा। इन तीनों का कर दो बस आपस में मल्टीप्लाई, आपका आंसर आ गया। बीस का सात में करेंगे, सात दूनी चौदह, मतलब एक सौ चालीस। एक सौ चालीस का मल्टीप्लाई कितने में करना है, बारह में करना है, कर दीजिए। एक सौ चालीस मल्टीप्लाई बारह कितना हो जाएगा, सोलह सौ अस्सी हो जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। तो कितने रुपए, सोलह से अस्सी रुपये कमाएंगे। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको यदि क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, 60 लीटर दूध और पानी के मिश्रण में 10% पानी है, इसमें कितना पानी मिलाने से पानी का अनुपात 25% हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए ऐसी ट्रिक बताऊंगा आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए क्या करना है, टोटल मिश्रण कितना है, 60 लीटर का 60 लिख लीजिए। अब मल्टीप्लाई कितने से करना है, देखिए पहले कितना है पानी का, 10% है, 10% से कितना हो जा रहा है, 25% हो जा रहा है। ठीक है दोस्तों, 10% से 25% हो रहा है, कितने परसेंट की बढ़त हो रही है, 15% की बढ़त हो रही है। तो इस 15 से क्या करना है, आपको मल्टीप्लाई करना है। और डिवाइड कितने करेंगे, डिवाइड करेंगे 100 में से नई मात्रा, तो नई मात्रा कितनी होनी चाहिए, 25 की तो होगी, तो 100 में से 25 को माइनस कर देंगे, 75 आ जाएगा। ये क्वेश्चन दोस्तों मैं पहले भी करा चुका हूं, यदि आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर Maths : गणित पार्ट के नाम से आपको वीडियो मिल जाएगा, वहां से आप Maths : गणित पार्ट के नाम से सारे वीडियो देख लीजिए, आपको जितने भी डाउट है, जितने भी क्लियर है, वहां से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आप 75 से इसे डिवाइड कर दो, बस आपका आंसर आ जाएगा। 15 से 75 कट जाएगा 5 बारी और 5 से 60 कट जाएगा 12 बारी। ठीक है दोस्तों, तो आपके पास आंसर क्या आया, 12 लीटर। हमें कितना पानी और मिलाना है, 12 लीटर पानी मिलाएंगे तो पानी का मात्रा कितनी हो जाएगी, 25% हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको करना क्या है, जो पहली वाली मात्रा है और जो नई वाली मात्रा है उसमें देखना है कितने परसेंट बढ़ रही है। 15% बढ़ रही है ना, तो 15 से मल्टीप्लाई कर देना है टोटल मिश्रण में, और डिवाइड कितने से करेंगे, 100 में से माइनस कर देंगे जो नई मात्रा है, नई मात्रा कितनी है, 25% की होगी ना, तो 100 में से इस नई मात्रा को माइनस कर देंगे, मतलब 75 बचेगा। क्लियर है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, बी को ए से 20% अंक प्राप्त हुए। ठीक है दोस्तों, दे रखा है आपको, बी दे रखा है और ए दे रखा है। ठीक है दोस्तों, बी अनुपात ए हो गया। बी को ए से 20% अंक प्राप्त हुए। ठीक है, बी को ए से कितने कम अंक प्राप्त हुए, 20% बी को प्राप्त हुए ए से। यदि ए के 100 होंगे तो 20 कम हुए तो ए को बी को कितने हो जाएंगे, 80 हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, बी को ए से 20% अंक प्राप्त हुए हैं कम, ए के 100 होंगे तो बी को कितने हो जाएंगे, 80 हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो पूछा क्या गया है, ए को बी से कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त हुए? ए को कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त हुए? इसे कटा लीजिए, बीस से चार बारी कट जाएगा, बीस से पांच बारी कट जाएगा, तो चार अनुपाते पाँच हो जाएगा। तो बी का कितना हो गया चार, ए का हो गया पाँच। ए को बी से, ए को पूछा गया है ना, ए को बी से कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त हुए हैं, तो यहाँ पर कितने अधिक प्राप्त हो रहे हैं, एक प्राप्त हो रहा है ना, चार से पाँच हो रहा है, एक परसेंट प्राप्त हो रहा है अधिक, कितने में से, चार से। एक यहां से देखेंगे बी के चार हैं, ए के पांच है, तो कितना अधिक प्राप्त हो रहा है ए को, एक ही तो प्राप्त हो रहा है अधिक, कितने में से, चार से। ठीक है दोस्तों, और प्रतिशत की बात हो रही है तो इंटू कितना करना पड़ेगा आपको दोस्तों, हंड्रेड करना पड़ेगा। चार से हंड्रेड को कटा देंगे तो पच्चीस परसेंट अंक ए को अधिक प्राप्त हो रहे हैं। तो ए को बी से कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त हो रहे हैं, पच्चीस परसेंट अधिक प्राप्त हो रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका दोस्तों सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं होगा। क्वेश्चन आपसे कह रहा है बी को ए से बीस परसेंट अंक कम प्राप्त हुए, तो बी को हमने कम कर दिया बीस परसेंट, इसको छोटा कर लिया, चार अनुपात पाँच आ गया। पूछा गया है ए को बी से कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त हुए हैं, तो देखेंगे यहाँ पर कितने प्राप्त हो रहे हैं, चार से पाँच हो रहा है, एक प्रतिशत अधिक प्राप्त हो रहे हैं, एक लिख लिया। चार से प्राप्त हो रहा है ना, चार से तो पाँच हो रहे हैं, तो चार से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, और प्रतिशत के लिए आपको क्या कर देना, सौ से मल्टीप्लाई कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं बचा होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।